और दोस्तों, मैं harikesh yadav और आप देख रहे हैं alert India. अभी मैं उत्तर प्रदेश के NH28 पर उपस्थित हूं और जो पीछे आपको फोर लेन दिखाई दे रहा होगा, ये लखनऊ से होते हुए अयोध्या को जाता है और आप इससे और आगे जाएंगे तो गोरखपुर तक चले जाएंगे। लेकिन मैं जिस विषय पर आपसे जुड़ने जा रहा हूं, जिस तस्वीर को मैं आपको दिखाने जा रहा हूं, वो बीपी मवई पेट्रोल पंप जो भारत पेट्रोल पेट्रोलियम का शाखा है, तकरीबन 12 बीघा में ये फैला पे, पेट्रोल पंप अपनी खूबसूरती और साफ सफाई को लेकर काफ़ी चर्चा में रहता है। मेरे इस वीडियो को बनाने का ये मकसद है कि जो दूर दराज से गाड़ी लेकर इस रोड से गुजरने वाले driver भाई हैं, जो अच्छे जगह पर रुकना चाहते हैं, साफ सफाई वाली जगह पर ठहरना चाहते हैं, उनके लिए एक ये खूबसूरत जगह है। और सबसे अच्छी बात यहाँ की ये है कि अगर आप 500 1000 की मात्रा में पेट्रोल डीजल अपने ट्रक में भरवाते हैं तो यहाँ आपको उपहार भी दिया जाता है। मैं आगे उस जगह को भी वीडियो में दिखाऊंगा कि यहाँ कितनी साफ सफाई है और नहाने से लेकर खाने तक और ठहरने की व्यवस्था है। मैं अब उस जगह के तरफ चलता हूँ और अब मैं वीडियो में जिसका नाम ले रहा था उनमें से एक चीज़ मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ। ये driver भाइयों के लिए नहाने की व्यवस्था यहाँ की गई है और आप देख सकते हैं, कैमरामैन को कहूँगा कि आप थोड़ा करीब आएँ और दिखाएं कितना स्वच्छ और साफ जल है। इससे driver साहब लोग नहाते हैं। driver लोग ही नहीं, इस ढाबे पे जो लोग इच्छुक होते हैं, जो दूर दराज से लोग आते हैं, जो ठहरते हैं, रुकते हैं, जिनको स्नान करना होता है, वो यहाँ रुकते हैं। बगल में जो दीवार आपको दिख रही है, टाइल्स लगी हुई है और कपड़ा टांगने के लिए भी आपको अच्छी सुविधा दिखाई दे रही होगी और कुछ लोगों का कपड़ा भी टंगा दिखाई दे रहा होगा। ये चीज़ें हैं। ये चीज़ दिखानी इसलिए ज़रूरी है कि लोग समझ नहीं पाते हैं तो जगह ढूंढते रहते हैं और उनको अच्छी जगह नहीं मिल पाती है। अगर लोगों को पता हो कि नहीं यहाँ पे ये ये सुविधाएं मिलती हैं तो लोग परेशान नहीं होंगे। मैं अब आगे चलता हूँ और आगे की तस्वीर भी आपको दिखाता हूँ। अब मैं आपको उन तस्वीरों को दिखाता हूँ जिसकी मैं वीडियो में चर्चा किया हूँ। ये वॉशिंग मशीनें हैं, अच्छी मशीनें हैं, इनकी कैपेसिटी ज़्यादा है, एक साथ ज़्यादा कपड़े को ये साफ़ करती हैं, कम समय में साफ़ करती हैं। यहाँ कपड़े साफ़ होते हैं, बाहर सुखाए जाते हैं और ये अंकल जी हैं जो कपड़ा प्रेस करते हैं। काफ़ी सुंदर व्यवस्था है। बगल में, ठीक इसके बगल में ये नाई की दुकान है, जहां आप, मैं इस चीज़ को इसलिए दिखा रहा हूं कि अगर कोई भी driver हो या अपने परिवार के साथ अगर वो रुकते हैं यहाँ पे, तो रेस्टोरेंट से लेकर ढाबा हर प्रकार की सुविधा है, आप नहा सकते हैं। महिलाओं के लिए अलग सुविधा है, जो हमारे पुरुष लोग हैं उनके लिए अलग सुविधा है। साफ सफाई के साथ ये आपको इस नज़ारे को मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये वीडियो मेरे समझ से पसंद आएगी। बगल में ये दुकान है, आप यहाँ से ठंडा पी सकते हैं, कॉफ़ी पी सकते हैं और जो भी इनके यहाँ नमकीन वगैरह वगैरह जो उपलब्ध है आप उसका आनंद यहाँ उठा सकते हैं। अब मैं और आगे बढ़ूँगा और इस चीज़ को दिखाने की कोशिश करूँगा क्योंकि ये चीज़ें मिलती नहीं है। अब ये थिएटर रूम है और सामने की जो ये तस्वीर है, ये इस चीज़ को मैं कहूँगा दिखाएं, बीच में जब कोई प्रोग्राम होता है तो किनारे किनारे गोल आकार में ये बना हुआ जो आपको एक ग्राउंड के तरह दिख रहा होगा, जो क्रिकेट ग्राउंड होता है गोल की तरह ये है। बीच में जब कोई प्रोग्राम होता है तो लोग किनारे बैठकर उसका आनंद लेते हैं, दर्शक लोग बैठते हैं किनारे। ये थिएटर है यहाँ का। ये सारी चीज़ें आपको हर जगह नहीं मिलेंगी। अभी मैं इस पेट्रोल पंप के पिछले हिस्से के तरफ आ चुका हूँ और ये apna dhaba है, इसका नाम ही apna dhaba है। ये बस के अगले हिस्से का पोजीशन यहाँ लगा दिया गया, खूबसूरत लग रहा है। ये ढाबा है, खास तौर से स्पेशल उन्हीं लोगों के लिए बनाया गया है जो बड़ी गाड़ियाँ लेकर चलते हैं, जिनको रात में ठहरने की ज़रूरत पड़ती है। ट्रक जो चलाते हैं, जो बड़े-बड़े ट्रेलर या बड़ी गाड़ियाँ जो चलाते हैं उनके लिए। अब मैं पीछे ये इस पेट्रोल पंप का पिछला हिस्सा आपको दिखा रहा हूँ, पीछे का ग्राउंड है, कुछ आपको ट्रक भी खड़े हुए दिख रहे होंगे। इधर कुछ driver, मैं इनसे बात कर लेता हूँ और इनसे ही जानने की कोशिश करूँगा कि यहाँ पे क्या-क्या सुविधाएं मिलती है। अ, सबसे पहले मैं आपसे बात कर लूँ, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम आर पी यादव है।
कितने दिनों से गाड़ी चलाते हैं आप?
मैं करीब दस साल हो गया गाड़ी चला रहा हूँ और मैं
अच्छा, अभी आप कहाँ से आ रहे हैं और कहाँ जाने वाले हैं?
मैं अभी लखनऊ रुका था, लखनऊ से चल कर के मुझे जो है गोरखपुर तक जाना है। तो यहाँ पे जो है अच्छी सुविधा मिलती है इस पेट्रोल पंप पे। तो मैं यहीं रुक कर के यहीं खाना खाता हूँ, यहीं तेल भी भरवाता हूँ। फिर अब मैं आगे गोरखपुर के लिए जो है गाड़ी लेके निकलता हूँ। इससे अच्छा पेट्रोल पंप इस रोड पे कहीं है नहीं।
अच्छा, चूँकि आप driver हैं, बहुत जगह गए होंगे गाड़ी लेकर, तो और जगहों से यहाँ के बारे में क्या बताएंगे? और जगहों से यहाँ क्या-क्या सुविधाएं हैं और आपको यहाँ किस लिए आना होता है, क्यों आप यहीं रुकते हैं?
देखिए क्या क्या होता है ना कि यहाँ पे जैसे आया मैं, मुझे विश्वास है कि इस कंपनी के पेट्रोल पंप है, यहाँ का स्टाफ अच्छा है, यहाँ जो हमको डीजल मिलता है वो शुद्ध और सही मिलता है, पूरा मिलता है और यहाँ स्कीम भी चलती रहती है। जैसे हमको स्कीम का भी लाभ काफ़ी मिल जाता है तो उससे हमारा खर्चा वर्चा चल जाता है या हमारा कुछ स्कीम मिल गया तो अपने घर पे हमको सामान वामान मिल जाता है कंपनी की तरफ से, तो उसको उठा के घर पे रख देता हूँ तो हमारे बच्चों को में यूज आ जाता है। इसीलिए थोड़ा सा हमको यहाँ रहता है। गाड़ी वाड़ी इधर उधर खड़ी कर देता हूँ तो कोई चोरी वोरी नहीं होती है। आराम से मैं यहाँ सुकून से बढ़िया से गाड़ी लगा करके सो सकता हूँ। यहाँ जो है चौबीस घंटा हमको सुरक्षा गार्ड की सुविधाएँ मिलती हैं। इसीलिए मैं यहाँ इस पेट्रोल पंप के ज़्यादा जो है पसंद करता हूँ और इसीलिए यहाँ रुकता हूँ।
चलिए, आप इनके द्वारा सुन रहे थे कि यहाँ गार्ड की सुविधाएं, शांत वातावरण, साफ सफाई से लेकर इस तरह की फैसिलिटी यहाँ मिलती है। मैं अब आपसे बात कर लूँ कि क्या नाम है आपका?
सीताराम चौधरी।
कहाँ से आए हैं चौधरी साहब?
राजस्थान से।
राजस्थान से, काफ़ी लंबा रूट है।
पहले इस hotel के बारे में आप जानते थे कि पहली बार आना हुआ?
नहीं, पहली बार आया।
कैसा लग रहा है? और होटलों की अपेक्षा इस hotel पे आपको किस तरह की सुविधाएं मिल रही हैं?
नहीं, यहाँ पर बढ़िया सुविधा है हमारे रुकने की, नहाने की, खाने की सभी सुविधा बढ़िया है, गाड़ी लगाने की और ऐसा कभी नहीं देखा।
अच्छा, अब मैं आपसे जानूं कि आप अपने driver भाइयों को अगर यहाँ के बारे में कुछ बताना चाहें तो क्या बोलना चाहेंगे?
हम बताएँगे कि उधर जाए तो उसी पेट्रोल पम्प पर रुकना और वहाँ पर बढ़िया सुविधा है रुकने की, खाने की और वहाँ रहने की व्यवस्था बढ़िया ठीक है।
अच्छा, एक चीज़ मैं आपसे सवाल कर लेता हूँ, डीजल तो आप कहीं से लेते होंगे, लेकिन यहाँ जब आप डीजल लेते हैं 500 और 1000 के अ, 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 की मात्रा में डीजल आप लेते हैं तो आपको इनाम भी दिया जाता है, तो ये सारी चीज़ें आपको कैसी लगती हैं?
ये बढ़िया लगती है हमारे को, बहुत बढ़िया अच्छा है, ऐसे इनाम देते हैं।
हम्म।
और डीजल भी बढ़िया।
चलिए, जो आप पैसा देते हैं उस पैसे का डीजल मिलता है और साथ में आपके हौसले को बढ़ाने के लिए यहाँ के पेट्रोल पंप मालिक, क्या नाम है उनका? निखिल मणि तिवारी जी, जो यहाँ के पेट्रोल पंप मालिक हैं, जिनके नाम से इस ये यहाँ की संस्था चलती है, उनके द्वारा ड्राइवरों के उत्साह वर्धन के लिए इनाम भी दिया जाता है। और यहाँ नहाने का कोई अलग से शुल्क नहीं लिया जाता है। यहाँ आप गाड़ी खड़ा कर सकते हैं, रोड से हट के गाड़ी खड़ा कर सकते हैं। कई बार जो रोड पे ढाबे बनाए जाते हैं वहाँ ट्रक भाई ट्रक चलाने वाले driver भाई गाड़ी खड़ खड़ी कर देते हैं, कई बार एक्सीडेंट भी हो जाया करता है। लेकिन ये आपको रोड से हटकर पेट्रोल पंप के पीछे आपको खूबसूरत बड़ी सी एरिया है जिसमें आप अपनी गाड़ी पार्क कर सकते हैं। तमाम सुविधाएं हैं। वीडियो लंबी हो रही है, मैं अब वीडियो को एंड करूंगा। मैं चाहूँगा अपने driver भाइयों से ये चीज़ ज़रूर बोलूँगा कि आप इस सुविधा का आनंद लें। अगर आपको इस रूट से आना जाना हुआ तो आप इस भारत पेट्रोलियम पे रुकें, इस पेट्रोल पंप पे रुकें, यहाँ के सुविधा का लाभ लें। मैं अगले किसी वीडियो में फिर मिलूँगा, तब तक के लिए धन्यवाद। और आपसे विदा लेने से पहले इस चीज़ को बोलूँगा कि इस पेट्रोल पंप से ये मेरा प्रयास कैसा रहा, कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। नमस्कार।